नमस्कार बच्चों, आज की हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ तीन, संधि तथा Sandhi Vichched, लेक्चर टू। लेक्चर वन में हमने पढ़ा संधि तथा उसके भेदों के बारे में, स्वर संधि तथा उसके भेद, स्वर संधि के शेष भेद और संधि के भेदों के बारे में अब हम लेक्चर टू में पढ़ेंगे। अब आती है यण संधि। जब ई, ई, उ, ऊ और री के बाद कोई अन्य स्वर आ जाए तो ई, ई का य, उ, ऊ का व और री का र हो जाता है। इसे यण संधि कहते हैं। जैसे अति प्लस अधिक, अत्यधिक। आइए कुछ उदाहरणों द्वारा समझें। यदि प्लस अपि, यद्यपि, इसमें दा में ई वर्ण है और अपि में पहला वर्ण आ है। जब ई और आ मिलते हैं तो नया वर्ण बनता है य। ऐसे ही जब अधि प्लस एषणा, अध्येषणा, जब ई प्लस ए मिलते हैं तो वर्ण बनता है ए, ये। सु प्लस आगत, जब उ, सा में उ की ध्वनि आ रही है और आगत में आ है, जब उ और आ मिलते हैं तो नया वर्ण बनता है वा। अनु प्लस इति, अनिवती, जब उ और ई मिलते हैं तो नया वर्ण बनता है वी। तो बच्चों, इस प्रकार आपके समक्ष और भी कुछ उदाहरण दिए गए हैं, इनको समझिए। अयादि संधि, ए, ऐ, ओ, औ स्वरों का मेल दूसरे स्वरों से हो तो ए का अय, ऐ का आय, ओ का औ तथा औ का आव हो जाता है। इसे अयादि संधि कहते हैं। जैसे चे प्लस अन, तो वह शब्द बना चयन। आइए उदाहरणों के द्वारा समझें। ने प्लस अक शब्द बना नयन। बच्चों, ना में ए की ध्वनि आ रही है और अन में आ की ध्वनि है। जब ए और अ जोड़ते हैं तो नया वर्ण बनता है अया।
गई प्लस अक गायक, ऐ प्लस अ मिलते हैं तो शब्द बनता है आए। इस प्रकार आपके सामने कुछ और भी उदाहरण दिए गए हैं। आप इन उदाहरणों के माध्यम से इसको पढ़िए और समझिए। अब हम पढ़ेंगे व्यंजन संधि। अभी हमने पढ़ा था स्वर संधि और उसके भेद। अब हम पढ़ते हैं व्यंजन संधि। व्यंजन वर्ण का व्यंजन या स्वर से मेल होने पर जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे वाक प्लस ईश तो शब्द बनेगा वागीश। इसमें का में हलंत है, का में जब ईश वर्ण को जोड़ा जाता है तो शब्द बनता है, नया वर्ण बनेगा गी, तो वाक प्लस ईश से नया शब्द बनेगा वागीश। अब आती है विसर्ग संधि। विसर्ग का किसी स्वर या व्यंजन से मेल होने पर जो परिवर्तन होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे धनु प्लस टंकार तो शब्द बनेगा धनुष टंकार। दु के बाद विसर्ग लगाया गया है प्लस उपयोग तो शब्द बनेगा दुरुपयोग। तो बच्चों, आज हमने संधि तथा उसके भेदों के बारे में जाना और Sandhi Vichched के बारे में जाना। आइए पाठ की दोहराई करते हैं। दो शब्दों का उच्चारण एक साथ करते समय दोनों शब्दों की निकटतम ध्वनियों के बीच में होने वाले परिवर्तन को संधि कहते हैं। जब दो ध्वनियां मिलती हैं तो उनमें परिवर्तन अवश्य होता है। यह परिवर्तन कभी पहली ध्वनि में, कभी दूसरी में और कभी दोनों में हो सकता है। दो स्वरों का परस्पर मेल होने से किसी एक अथवा दोनों स्वरों में जो परिवर्तन होता है वह स्वर संधि कहलाता है। स्वर संधि के पांच उपभेद हैं: दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि तथा अयादि संधि। व्यंजन के बाद स्वर तथा व्यंजन आने पर जो परिवर्तन होता है वह व्यंजन संधि कहलाता है। विसर्ग के बाद या व्यंजन आने के बाद विसर्ग में होने वाले परिवर्तन को विसर्ग संधि कहते हैं। तो बच्चों, अब हमने इस पाठ की दोहराई भी की। आप इस पाठ को ध्यान से वीडियो लेक्चर में सुनिए और समझिए। धन्यवाद।